Hello friends, welcome back to E education channel. So friends, आज का जो Recruitment है ये Typist और stenographer के लिए है, जो कि Jharkhand High Court के द्वारा रिलीज किया गया है, जिसमें अदर स्टेट के कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी ग्रेजुएट इसमें अप्लाई कर सकता है। अब यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन आपको मिला है जहाँ के आप अप्लाई करेंगे Jharkhand High Court में। इसके अलावा तीन चार और ऑर्गेनाइजेशन है सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का, जहाँ की अभी आप एलिजिबल हैं। एक साथ आप इसमें अप्लाई करेंगे, बाकी अदर जो है ऑर्गेनाइजेशन में भी अप्लाई करेंगे। तो उसका दो और तीन वीडियो जो है मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा और आपको you know screen पर भी दिखेगा, तो वो आप देख सकते हैं। तो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं Typist और stenographer का eligibility criteria, selection process and rest of others thing. तो चलिए डिस्कस करते हैं। डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। सो, देखते हैं इसमें, यहाँ पर देखिए ये है Jharkhand High Court Ranchi के द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें आप देखेंगे यहाँ पर vacancy जो है Typist के लिए सत्रह vacancy है। और यहाँ पे जो डिपोजिशन राइटर होता है, कोर्ट रीडर होता है, उसके लिए चौदह vacancy है। और डिपोजिशन या ये है आपका टोटल किस कोर्ट में, you know ये है सिविल कोर्ट में और ये जुडिशियल कोर्ट में। तो सिविल कोर्ट में जो है आपका दो सौ अट्ठारह Typist की vacancy है। ओके, सो अच्छी खासी vacancy है। नाउ इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पर कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, बशर्ते कि उसकी टाइपिंग स्पीड 40 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में होना चाहिए और Hindi में 30 वर्ड पर मिनट होना चाहिए। बट इसमें ये प्रॉब्लम है कि जिनको Hindi आती है तो उनको इंग्लिश भी आना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि एक आता है तो चलेगा, दोनों आना चाहिए। ठीक है, सैलरी का जो यहाँ पर देख सकते हैं पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार एक सौ तक, और ये पच्चीस हज़ार पाँच सौ बेसिक सैलरी है, प्लस अदर अलाउंसेस मिला के आपको you know around thirty five के आसपास पर मंथ स्टार्टिंग में मिलेगा। ठीक है, एंड then फिर ये बढ़ते रहेगा। Now last date है अप्लाई करने का इकतीस, ओके लास्ट डेट है अप्लाई करने का क्या, इकतीस आपका मार्च। नाउ यहाँ पर देखेंगे दूसरा जो है राइटर जो है कोर्ट रीडर और cum deposition writer, salary structure same रहेगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेम है। ठीक है, उसके बाद डिपोजिशन Typist सिविल कोर्ट के लिए, ये जुडिशियल कोर्ट के लिए, तो यहाँ पर सैलरी स्ट्रक्चर थोड़ा सा डाउन है, उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक। इसमें भी सेम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। ठीक है, तो किसी एक में ही भी आप एक में ही अप्लाई कर सकते हैं। इक्कीस से पैंतीस एज रखा गया है और एस सी एस टी को फाइव ईयर, ओ बी सी को थ्री ईयर एज रिलैक्सेशन मिलेगा। ओके, अब यहाँ पर गाइस एप्लीकेशन फ़ी कितना है stenographer का मैं बताता हूँ। एप्लीकेशन फ़ी 500 है और 125 जो है एस सी एस टी के लिए है। ओके, सो आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं। ओके, नाउ अब बात करते हैं यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सिलेक्शन प्रोसेस में देखेंगे टाइपिंग टेस्ट नब्बे नब्बे नंबर का होगा और इंटरव्यू दस मार्क्स का होगा, ठीक है। तो 40 वर्ड पर मिनट जो है टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा 200 वर्ड का। ओके, पाँच मिनट तक टाइपिंग टेस्ट होगा, राइट। और Hindi का टाइपिंग टेस्ट जो है 10 मिनट तक होगा। इसके अलावा आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। ओके, सो ये रहेगा आपका सिलेक्शन प्रोसेस। नाउ दूसरा stenographer के लिए देखेंगे गाइस, सो stenographer में देखेंगे 397 vacancy है। ओके, सो सिविल कोर्ट में और जुडिशियल कोर्ट में दो vacancy है। तो इसका सिलेक्शन प्रोसेस जो है, और यहाँ date सेम है 31 मार्च तक, कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। और यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट 40 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर जो है आपका in English on computer with permissible mistakes 5% से ज़्यादा मिस्टेक्स नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो इक्कीस से पैंतीस एज सेम रखा गया है जैसा कि typist के लिए था। अब यहाँ पर गाइज इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है ये मैं आपको बता देता हूँ। एप्लीकेशन फ़ीस सेम है, ओके, जैसे कि typist के लिए था। और इनका सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर देख सकते हैं 400 पर वर्ड्स ईच इन इंग्लिश, और इंग्लिश stenographer टेस्ट जो है 400 वर्ड दिया जाएगा जिसमें कि आपको आपका टेस्ट होगा। और डिटेक्शन के लिए जो है 80 वर्ड पर मिनट होना चाहिए। तो ये आपका टेस्ट है, कोई भी रिटन एग्जामिनेशन नहीं है। और इसमें जो है आपका टेन परसेंट जो है इंटरव्यू के लिए रहेगा। So good luck for your interview, for your typing test, for your stenographer test. कोई भी हेल्प चाहिए, कोई भी सजेशन चाहिए तो आप मुझसे कभी भी पूछ सकते हैं। सो गुड लक, मिलते हैं नए vacancy के साथ। अभी स्क्रीन पे आपको दो और नोटिफिकेशन दिखेगा, आप इसमें भी जरूर अप्लाई कीजिए। Thank you.